हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? I hope कि आप सब लोग ठीक ठाक हैं, बढ़िया हैं। और ये साप्ताहिक राशिफल है और आने वाले हफ्ते का राशिफल शुरू करने से पहले आप सब लोगों को दिवाली की ढेर सारी शुभकामनाएं। I really wish कि ये दिवाली आप लोगों की बहुत अच्छी रहे, माँ लक्ष्मी आपके घर में आए, ढेर सारा धन सुख समृद्धि आपके घर में आए। तो चलिए जी, कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल शुरू करते हैं। ये फर्स्ट नवंबर से लेकर सेवन नवंबर तक की आपकी टैरो रीडिंग्स हैं, टैरो प्रिडिक्शंस हैं। और अगर आप डेली Tarot reading में इंटरेस्टेड हैं तो आप मेरा इंस्टा पेज भी विजिट कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और दूसरी बात, इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं, sun sign, moon sign, ascendant या फिर नाम के हिसाब से भी राशियाँ होती हैं, उसके अकॉर्डिंग भी आप इस रीडिंग को देख सकते हैं। और अगर आप मुझसे पूछेंगे तो मैं आपको यही कहूँगी कि जिस साइन को आप अभी तक फॉलो करते आ रहे हैं या फिर जिस साइन के हिसाब से आप अभी तक अपनी रीडिंग्स को देखते आ रहे हैं, सुनते आ रहे हैं, आप उसी साइन को फॉलो करें। तो चलिए जी, शुरू करते हैं कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। तो चलिए Taurus, आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो आप लोगों के लिए प्रोफेशनल फ्रंट के लिए कार्ड्स हैं अवेकनिंग एंड रैबिट। और देखिए, अवेकनिंग का कार्ड कहीं गहरी नींद से जागने की बात करता है और कुछ ऐसा ही इन जनरल या फिर स्पेसिफिकली आपके प्रोफेशनल फ्रंट में रहता हुआ दिख रहा है। और यहाँ पे देखिए, जागना लिटरली सोना और जागना नहीं है। कभी-कभी होता है ना कि कुछ चीज़ें हमारे हिसाब से नहीं चल रही होती हैं, या मैं कहूँगी कि कुछ मसले होते हैं, कुछ इश्यूज़ होते हैं और कहीं you know हम उनको इग्नोर करते रहते हैं, कहीं हम उनको डील नहीं करते हैं और जो भी काम हम कर रहे होते हैं हम उसमें ही अपने आप को इन्वॉल्व करके आगे बढ़ते रहते हैं। और कहीं इस वीक आप एक पॉज लेकर, आप एक you know रुकते हुए उन चीज़ों को डील करना चाह रहे हैं, या मैं कहूँगी कि थोड़ा सा आप चीज़ों को समझना चाह रहे हैं, थोड़ा सा आप चीज़ों को अंडरस्टैंड करना चाह रहे हैं। और फिर से मैं कहूँगी कि जिन चीज़ों को आप इग्नोर कर रहे हैं उनको भी कहीं आप डील करना चाह रहे हैं। आपकी गट फीलिंग क्या कह रही है, आपकी इनर वॉइस क्या कह रही है, कहीं आप उसको भी सुनना चाह रहे हैं। कहीं चीज़ों को लेके अपना नज़रिया, अपना परसेप्शन बदल के भी फिर से मैं कहूँगी कि उन चीज़ों को आप देखना चाह रहे हैं। और शायद इसीलिए देखिए बहुत एक्टिवली आप किसी भी चीज़ में अपने आप को इन्वॉल्व करते हुए नहीं दिख रहे हैं, आप बहुत एक्टिवली किसी भी चीज़ में पार्टिसिपेट करते हुए नहीं दिख रहे हैं, कहीं आप बैक सीट लेते हुए दिख रहे हैं। और देखिए Taurus, बहुत इंपॉर्टेंट होता है कि टाइम टू टाइम हम थोड़ा सा रुकें, थोड़ा सा पॉज लें और चीज़ों को समझें आगे बढ़ने से पहले, क्योंकि जब हम बिना रुके चलते रहते हैं चलते रहते हैं तो कुछ मसले जो बैक फ्रंट पे होते हैं कहीं वो पाइल अप होते रहते हैं और एक दिन वो इतने बड़े हो जाते हैं कि हम इनको इग्नोर नहीं कर पाते हैं और फिर हम परेशान होते हैं।
तो फिर से देखिए, आप पॉज लेते हुए दिख रहे हैं, कहीं आप रुकते हुए दिख रहे हैं, कुछ कॉम्प्रोमाइज़ेस, कुछ एडजस्टमेंट्स भी इन्हीं सब चीज़ों की वजह से अगर आपको करने पड़े तो आप करते हुए दिख रहे हैं। और देखिए अवेकनिंग के नीचे रैबिट का कार्ड कहता है too much concern over sexual matters. तो देखिए ये कार्ड आपके प्रोफेशनल फ्रंट के लिए है। तो इन जनरल ही किसी चीज़ को लेकर एक कंसर्न किसी लेवल पे रहता हुआ दिख रहा है और कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि भाई आप किसी की तरफ अट्रैक्ट हो रहे हैं अपने वर्क प्लेस पे या फिर कोई आपकी तरफ you know attract हो रहा है और उसी से ही रिलेटेड एक फ़िक्र, एक चिंता है। और देखिए ये सबके लिए एप्लीकेबल नहीं होगा, ये सिर्फ कुछ लोगों के लिए हो सकता है। ओवरऑल के लिए देखिए हो सकता है कि किसी चीज़ को लेकर किसी लेवल पे एक कंसर्न, एक फ़िक्र भी इस वीक आपके प्रोफेशनल फ्रंट में स्पेसिफिकली रह रही है। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं वाइज काउंसलर एंड ईगल। तो देखिए वाइज काउंसलर का कार्ड कहीं एडवाइस या काउंसलिंग या गाइडेंस लेने या फिर देने की बात करता है और कुछ ऐसा ही इन जनरल या फिर स्पेसिफिकली आपके पर्सनल फ्रंट में रहता हुआ दिख रहा है, जहाँ पे फिर से मैं कहूँगी या तो किसी चीज़ को लेकर आप किसी को सलाह दे रहे हैं या फिर आप किसी चीज़ के लिए किसी से सलाह ले रहे हैं। और देखिए वाइस काउंसलर का कार्ड कहीं पढ़ने, पढ़ाने, सीखने, सिखाने की भी बात करता है और कुछ ऐसा भी Taurus आपके पर्सनल फ्रंट में इस वीक रहता हुआ दिख रहा है। और देखिए जनरल रीडिंग है तो यहाँ पे पढ़ना, पढ़ाना, सीखना, सिखाना सबके लिए डिफ़र कर सकता है। कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि किसी भी लाइफ के एरिया से रिलेटेड आप और नॉलेज गेन करना चाह रहे हैं। कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि आप अपनी कोई स्किल अपडेट करना चाह रहे हैं। और यहाँ पे भी देखिए सबके लिए डिफरेंट चीज़ें हो सकती हैं। कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि भाई आप you know simply cooking से रिलेटेड और ज़्यादा चीज़ें सीखना चाह रहे हैं। कुछ लोगों के लिए हो सकता है आप अपनी किसी हॉबी को परस्यू करना चाह रहे हैं। और देखिए फिर से मैं कहूँगी कि कोई भी चीज़ हो सकती है जिससे रिलेटेड अगेन आप नॉलेज गेन करना चाह रहे हैं या फिर अपनी स्किल को अपडेट करना चाह रहे हैं। और देखिए कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि लाइफ का भी कोई लेसन या तो आप सीख रहे हैं या फिर लाइफ आपको कुछ सिखा रही है। देखिए लाइफ सबसे बड़ी हमारी टीचर होती है। जब हम कोई चीज़ में फ़ेल होते हैं या फिर हमारे हिसाब से चीज़ें नहीं होती या फिर हम किसी चीज़ को लेकर हर्ट होते हैं, वो चीज़ सबसे ज़्यादा हमें सिखाती है। तो कुछ ऐसी भी लर्निंग या तो कुछ लोग ले रहे हैं या फिर you know कुछ लोगों को ऐसी कोई लर्निंग मिल रही है। ओवरऑल देखिए ठीक ठाक सी एनर्जीज दिख रही हैं। वाइज काउंसलर का कार्ड टैरो में पॉजिटिव कार्ड माना जाता है।
और देखिए ये कार्ड कहीं स्पिरिचुअलिटी या फिर रिलीजन की भी बात करता है, तो कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि आप स्पिरिचुअल रिलीजियस एक्टिविटीज़ में इस वीक पार्टिसिपेट कर रहे हैं। कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि जो भी आपके घर में बड़े हैं या फिर जो भी you know आपकी लाइफ में बड़े इंसान हैं, आप उन पे ज़्यादा फोकस कर रहे हैं, उनके साथ आपकी ज़्यादा इंटरेक्शंस हो रही हैं, उनके साथ आपकी ज़्यादा बातचीत हो रही है। और देखिए यहाँ पे ईगल का कार्ड कहता है ट्रायम्फ ओवर ट्रबल्स ऑब्स्टिकल्स। तो देखिए कुछ भी इश्यूज, मसले या प्रॉब्लम्स पीछे आपके पर्सनल फ्रंट में थी या इस वीक भी अगर हैं, तो उन सब you know problem से कहीं you know आप बाहर भी निकलते हुए दिख रहे हैं, कहीं उन इश्यूज, उन मसलों को आप ओवरकम भी करते हुए दिख रहे हैं। एंड गाइडेंस से आप लोगों के लिए वॉचिंग क्लाउड्स का कार्ड है और ये कार्ड कहता है lie back, rest and relax. तो देखिए Taurus, कितनी बारी मैंने आप लोगों को कहा भी है कि टाइम टू टाइम रेस्ट लेना, अपनी एनर्जीज़ को रिजुविनेट करना, अपने आप को चार्ज करना बहुत इंपॉर्टेंट होता है। और शायद इसीलिए देखिए यूनिवर्स ने रात भी बनाई है, क्योंकि जब हम पूरा दिन काम करते हैं तो रात को आराम करके हम you know दूसरे दिन के लिए चार्ज अप हो जाते हैं। और देखिए कुछ यही आप लोगों के लिए भी इस वीक के लिए मैसेज भी है। और देखिए इस वीक की गाइडेंस ज़्यादा आपके प्रोफेशनल फ्रंट के लिए मुझे दिख रही है, क्योंकि प्रोफेशनल फ्रंट के लिए अवेकनिंग का कार्ड भी कहीं पॉज लेने की बात करता है, चीज़ों को लेकर और समझने की बात करता है। और वैसे भी देखिए Taurus कहते हैं कि जब कोई चीज़ हमें समझ ना आ रही हो या फिर जब हम पूरी तरीके से कॉन्फिडेंट ना हो, हमें एक्शन नहीं लेना चाहिए, इनिशिएटिव उस डायरेक्शन में उस डायरेक्शन में नहीं लेना चाहिए, हमें रुक जाना चाहिए, हमें समझना चाहिए। और यही मैसेज भी आप लोगों के लिए इस वीक के लिए कार्ड्स की तरफ से है। एंड एस्ट्रोलॉजी से आप लोगों के लिए वर्गो साइन का कार्ड है और इसके हिसाब से ग्रीन कलर इस वीक आप लोगों के लिए लकी रह सकता है एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा वेडनेसडे। तो ये था Taurus आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए।